हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा दूसरी विषय खेले करे सीखे इसके अंतर्गत बच्चों आज हम 1.7 रंग काम, आज हम रंग काम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, आज हमें बहुत सारे रंगों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि इस रंग को हम क्या कहते हैं, इस रंग का क्या नाम है। हमारे सामने बहुत सारे कलर होते हैं, बहुत सारे रंग होते हैं, लेकिन हमें कुछ कलर का नाम नहीं मालूम होता है, है ना। तो आज मैं आपको बहुत सारे अलग-अलग कलर के नाम बताऊंगी, ठीक है। तो चलो बच्चों, हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं। अब ये देखो, ये कलर कौन सा है, ये तो सबको पता है, लाल। अब मुझे आप बताइए कि आपको लाल कलर का कौन-कौन सी चीज़ याद है जो लाल कलर की होती है। वो फल भी हो सकती है, वो फूल भी हो सकता है, वो सब्जी भी हो सकती है, है ना। या आपके पास कोई कपड़ा है तो बोलिए टीचर मेरे पास फ्रॉक है, वो भी लाल कलर का है, है ना। और लाल कलर का क्या होता है? टमाटर। आप लोगों ने टमाटर की कविता पढ़ी है ना, लाल लाल टमाटर। तो लाल कलर का क्या होता है? टमाटर होता है, सेब होता है, और क्या होता है, और क्या होता है वो आप मुझे बताओगे कमेंट करके। अभी पीले कलर, ये कौन सा कलर है? पीला। पीले कलर में क्या होता है? आप केला खाते हो, वो आपको बहुत पसंद है, वो कौन से कलर का होता है? पीला। केले वैसे बच्चों दो कलर के होते हैं, जो केला कच्चा रहता है वो हरा कलर रहता है, और जब वो पक जाता है मीठा मीठा तो हो जाता है पीला कलर का। अब ये नीले कलर का क्या होता है बताओ बच्चों, क्या होता है नीला कलर का? हम्म, सोचो सोचो। फूल होते हैं, कितने सारे फूल होते हैं जो नीले कलर के होते हैं, है ना। हरा कलर में क्या होता है? हरा कलर में तो कितने सारी पत्ती पत्तियां हैं, पेड़ पौधे हैं, सब हरे कलर के होते हैं, है ना। पत्ती पक जाती है तब पीली होती है, लेकिन जब वो नई नई पत्ती निकालती है तो हरी हरी रहती है। फिर नारंगी कलर में क्या होता है? नारंगी कलर में संतरा होता है, है ना। आप संतरा खाते हो। गाजर भी होता है नारंगी, गाजर में भी दो कलर होते हैं, है ना। फिर क्या है? बैगनी। बैगनी कलर का क्या होता है? बैगन राजा। उसका नाम देखो, बैगनी बासे और बासे बैगन राजा, वो भी बैगनी रंग का होता है।
सफ़ेद सफ़ेद रंग का क्या होता है? सफ़ेद रंग का दूध होता है। आप लोग दूध पीते हो ना? पनीर खाते हो, वो भी सफ़ेद रंग का होता है। काला कलर का क्या होता है? काला कलर हमारे बाल का होता है है ना? सबके बाल काले हैं, किसी के बाल नीले पीले हैं? हाँ, नीले पीले बाल हो सकते हैं बच्चों। अगर वो लोग कलर बाल में लगाएंगे ना तो नीला पीला भी हो जाएगा। और बहुत लोग अपने बालों में ना मेहंदी लगाते हैं तो उससे ऑरेंज कलर के भी बाल हो जाते हैं, है ना? और जब बाल पक जाते हैं, जैसे हमारे दादा दादी, तो उनके बाल सफ़ेद हो जाते हैं, है ना? और जब हम लोग यंग रहते हैं, बच्चे रहते हैं, तो हमारे बाल काले रहते हैं। अभी बच्चों रंग और फूल और फल की जोड़ियां हैं। तो यहाँ पे फूल है और उसमें कौन सा कौन से रंग का है तो हम उसकी जोड़ी बना देंगे। अभी देखो ये क्या, कौन सा फूल, ये फूल का रंग क्या है? सफ़ेद। तो ये देखो इन दोनों की जोड़ी मिल गई, है ना? अभी देखो हरा रंग का केला है, ये भी है हरा रंग, इन दोनों की जोड़ी मिल गई। अभी देखो ये फूल का लाल कलर है, इधर लाल कलर की जोड़ी मिल गई है। और इस फूल का कलर क्या है? ऑरेंज। लाल ऑरेंज ना ऐसे बच्चों मिलता जुलता लगता है, लेकिन ये ऑरेंज है, इसकी जोड़ी से मिला दिया। ये देखो ये पीला फूल है, तो हमने इस पीले की जोड़ी इस पीले से मिला दिया। अब देखो ये जो बैगनी है, तो ये बैगनी की जोड़ी हम इस बैगनी फूल की जोड़ी इस बैगनी कलर से मिला दिया है। इसी प्रकार आपको भी अपनी किताब में करना है, है ना? और फिर उसके बाद आपको और करना है, क्या करना है? अभी आपको कृति करना है। यहाँ पे ना बहुत सारे आकार के चित्र बने हुए हैं, है ना? तो ये सारे आकार में जैसे गोल है, त्रिभुज है, इस सब में हमें क्या करना है? रंग भरना है। अभी इसमें से आपको जो जो कलर अच्छे लगते हैं इसमें एक एक कलर भर दो, जो आपको पसंद है वो कलर इसमें डाल दो। ये सारे कलर करने हैं आपको, सब में रंग भरना है। अभी मेरे पास तो रंग नहीं है, लेकिन आपके पास रंग होगा तो आपको जो कलर अच्छा, अगर समझो आपको इधर लाल अच्छा लगता है तो लाल भरिए, अगर आपको पीला अच्छा लगता है तो पीला भरिए। जो कलर आपको पसंद है वो आप अलग अलग आकारों में भर दीजिए। क्या करना है आपको? इन सभी आकारों में रंग भरना है। जो भी रंग आपको पसंद है वो आप इसमें भर दोगे, ठीक है? तो आज बच्चों हमने कौन कौन से रंगों के नाम सीखे? लाल, पीला, नीला, हरा, नारंगी, बैगनी, सफ़ेद, काला, है ना? अभी आपका घर का काम क्या है मालूम है? आप ये सारे रंग के नाम लिखोगे। आपने ऐसे आपको बॉक्स बनाना है चौकोन, और उसमें लाल कलर भरना है और नीचे लिखना है लाल। फिर आपको दूसरा बनाना है, उसमें पीला रंग भरना है और लिखना है पीला। ऐसे करके सारे बॉक्स आपको बनाने हैं और सब में कलर के नाम लिखने हैं। ठीक है बच्चों? तो ये आपका होमवर्क है। ये सारे बॉक्स बनाइए और कलर के नाम लिखिए। और भी बहुत सारे कलर होते हैं, आप उसका भी नाम लिख सकते हो। लेकिन अभी आप छोटे बच्चे हो ना, तो आप अभी इतने ही कलर के नाम लिखो। ठीक बच्चों? और ये जो चित्र बना है इसमें भी आपको रंग भरना है, तो आपको जो रंग अच्छा लगता है वो आप इस चित्र में भरिए। ठीक है? अभी आप मुझे, मैं आपसे कुछ कलर के नाम पूछूं, आप मुझे बताओगे? हम्म, बताओगे, मुझे पता है। अभी देखो मेरे हाथ, अभी आपको मैं कुछ वस्तु दिखाऊंगी, आप उसके मुझे रंग के नाम बताओगे। ठीक है? तो ये है बच्चों, ये चाकू है, है ना? तो ये कौन सा कलर है बताओ बच्चों? पीला। वेरी गुड। ये देखो पीला कलर। तो ये चाकू का कलर क्या है? पीला। अभी ये देखिए, ये छोटी लड़कियां बाल में हेयर बैंड लगाते हैं ना, रबड़ है, तो इसका कौन सा रंग है? सफेद। वेरी गुड। अभी ये देखो, आपकी मम्मी ऐसे बालों में लगाती होंगी ना क्लेचर, तो ये कौन से रंग का है बच्चों? काला, है ना? मम्मी लगाती है ना ऐसे, सबकी मम्मी लोग। हम्म अभी बच्चों ये देखो, ये मेरी चूड़ी है, तो ये चूड़ी में आपको कौन कौन से रंग दिखाई दे रहे हैं? अभी ये देखो, ये जहाँ पे मेरी उंगली है, ए पेन हटाओ, ये ये कौन सा रंग है? हरा। और ये कौन सा रंग है? ये देखिए, ये कौन सा रंग है? लाल, है ना? और ये कौन सा कलर है? हरा। ये हो गया। अभी इसमें देखिए और मुझे बताइए ये कौन सा कलर है? ये देखो, ये हरा कलर है, है ना? और ये ये गुलाबी कलर है, दिख रहा है? थोड़ा कलर बराबर नहीं दिख रहा है ना इसमें आप लोगों को। और ये सफ़ेद सफ़ेद है, ये दिख रहा है, ये सफ़ेद सफ़ेद है। और ये पेंसिल कौन से कलर की है? नीले रंग की है, है ना? हम्म और जब ये पेंसिल से हम लिखेंगे तो ये क्या है? काला कलर। तो आज हमने बच्चों बहुत सारे कलर देखे, है ना? तो आप लोग भी इन कलर के नाम याद करो। अगर आपकी मम्मी कोई साड़ी पहनती है तो आप मम्मी की साड़ी का कलर देखो और मम्मी को बोलो, मम्मी आपकी साड़ी का कलर ये है। जैसे आपकी मम्मी ने लाल कलर की साड़ी पहनी है तो आप बोलो, मम्मी आज आपने लाल कलर की साड़ी पहनी है। तो ऐसे ही करके आप कलर के नाम याद करो। आपके घर में जो वस्तु होगी ना, आप देखो उस वस्तु का कलर का नाम क्या है। ठीक है बच्चों? तो बच्चों आज की पाठशाला में हम लोगों ने बहुत सारे कलर के नाम देखे हैं। ठीक है, तो आज की पाठशाला हमारी यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरी पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। तो बच्चों अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।